नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Level 10 Studies में। आज हम 20 november 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में परम सिद्धि खबरों में है, यह क्या है? और इसका सही आंसर है option D, Indian super computer है परम सिद्धि। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि top 500 most powerful non distributed computer system में परम सिद्धि की जो रैंक है वह सिक्सटी थर्ड है। ठीक है, मतलब टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स में परम सिद्धि की जो रैंक आई है वह 63 आई है। परम सिद्धि जो है वह एक high performance computing artificial intelligence super computer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जैक बसोन इसावे कांगिर लसूक हेल हैम ग्लेशियर खबरों में है, यह किस देश के ग्लेशियर हैं? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ये ग्रीनलैंड के ग्लेशियर्स हैं। लोकेशन देखते हैं एक बार मैप में ग्रीनलैंड की, ये आप मैप में देख सकते हैं ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड जो है वह ऑटोनॉमस टेरिटरी है किंगडम ऑफ डेनमार्क की। कैपिटल इसकी नूक है और करेंसी यहाँ की डेनिश क्रोन है। यह अटलांटिक ओशन और आर्कटिक ओशियन के बीच में है। और अभी यह ग्लेशियर जो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यह जितना भी हम एक्सपेक्ट किया गया था साइंटिस्ट के द्वारा, उससे ज़्यादा तेज़ी से यह ग्लेशियर पिघल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चापरे वायरस खबरों में है, इसकी उत्पत्ति किस देश में हुई है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बोलिविया में उत्पत्ति हुई है चापरे वायरस की। मैप में देख लेते हैं बोलिविया जो कि साउथ अमेरिका की एक कंट्री है जिसकी कैपिटल है ला पेज और करेंसी यहाँ की बोलिवियन बोलिवियानो है। रिसर्चर्स जो हैं US Centre for Disease Control and Prevention, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं सीडीसी, जिन्होंने रिसेंटली अभी डिस्कवर्ड की है एक रेयर इबोला के जैसा ही एक वायरस, ठीक है, जिसका नाम है बीमारी या फिर बुखार, ठीक है, जिसे बोलिविया में पहली बार डिस्कवर्ड किया गया था, ठीक है। बोलिविया का एक गांव है चपारे और उसी के नाम पर इसका नाम दिया गया है, ठीक है, जो डिसीज़ जो इलनेस डिस्कवर की गई है वो, क्योंकि इसे 2004 में पहली बार ओरिजिनेट किया गया था बोलिविया के एक गांव में जिसका नाम है चपारे। ये जो वायरस है इसका नाम इसीलिए चपारे पड़ा है, ठीक है। चपारे जो है एक रूरल प्रोविनेंस है northern region of central Bolivia का। चपारे वायरस जो है वह सेम उसी फैमिली से बिलोंग करता है जिसे इबोला वायरस डिसीज़ जो है वह बिलोंग करती है। यह एक तरह का चपारे हेमोरहेजिक फीवर है।
ठीक है, चपारे वायरस जो है वह जनरली कैरिड होता है, मतलब यह फैलता है रैट्स के द्वारा, जो चूहे होते हैं उनके द्वारा, और यह ट्रांसमिट होता है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने से। अगर इन्फेक्टेड रॉडेंट जैसे जो चूहे होते हैं, ठीक है, जो कुतरते हैं चीज़ों को, उनके अगर डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाएंगे तो उसकी वजह से यह ट्रांसमिटेड होता है, या फिर उनके यूरिन या ड्रॉपिंग, ठीक है, जैसे मुंह से जो लार निकलती है उसके, ठीक है, या फिर इन्फेक्टेड पर्सन की, इनमें से किसी भी चीज़ के कांटेक्ट में आने से यह वायरस फैल जाता है। डिसीज़ वेक्टर जो है, इसका जो एजेंट है वह ट्रांसमिट होता है यह इन्फेक्टियस पाइथो पैथोजन के द्वारा, ठीक है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन जो लिविंग पर्सन होते हैं उनमें इस पैथोजन इन्फेक्टियस पैथोजन के द्वारा यह ट्रांसमिट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अनुच्छेद जैसे आर्टिकल 363A समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? और इसका सही आंसर है option B, abolition of privy purses. Article 363 A, ठीक है, जो कि इंसर्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में ट्वेंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट 1971 में, ठीक है, जिसे जाना जाता है कि जो प्रेवी पर्सिस जो थे, ठीक है, उसको अबॉलिशन करना, जो एक्स्ट्रा पेंशन दी जाती थी जो राजा महाराजा होते थे उन लोगों को, उनकी जो पेंशन वगैरह को ख़त्म कर देना, अबॉलिशन कर देना, ठीक है। अभी न्यूज़ में इस ये क्यों है उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। लास्ट जो निज़ाम थे नवाब मीर उस्मान अली खान और इनके जो पोते ग्रैंडसन नवाब नजफ अली खान, इन्होंने एक कंप्लेन रजिस्टर्ड करवाई है, मतलब एफआईआर रजिस्टर करवाई है हैदराबाद पुलिस में, जो इनके रिलेटिव्स हैं निजाम्स के, ठीक है, उन्होंने फॉल्स डॉक्यूमेंट को दिखाकर जो इनके पूर्वजों की जो संपत्ति थी यूके बैंक में लगभग 35 मिलियन यूरो उन पर क्लेम किया, ठीक है, तो उन्होंने फॉल्स डॉक्यूमेंट दिखाए थे। इसी को लेकर जो लास्ट निजाम के जो ग्रैंडसन्स थे उन्होंने एफआईआर रजिस्टर कराई है अपने रिश्तेदारों के खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अनाकियान जल विद्युत परियोजना खबरों में है, यह किस राज्य में है? तो ये जो अनाकियान हाइड्रेल प्रोजेक्ट जो है वह केरला में लोकेटेड है, ठीक है, इसी से यह संबंधित है। जानते हैं एक्चुअली अभी हाल ही में जो green collectives and environmental organisation, जितनी भी ग्रीन ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो एनवायरनमेंट के लिए काम करती हैं, ठीक है, वो प्रोटेक्ट प्रोटेस्ट कर रही हैं इस Anakkayan small hydro electric project के लिए जो कि केरला में सेटअप किया जा रहा है, ठीक है। और यह इसलिए मतलब रीज़न जानते हैं कि क्यों लोग इसका प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है, ठीक है, यह आ रहा है परमबिकुलम टाइगर रिजर्व के बफर जोन के अंदर आएगा, ठीक है। दूसरा, इसके अंदर ऑलरेडी एक टनल भी बनी हुई है, फॉरेस्ट है, ठीक है। और प्रॉब्लम ये हो रही है, अगर इस स्मॉल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को सेटअप किया जाएगा तो जो अराउंड 20 हेक्टेयर फॉरेस्ट लैंड जो है उसे साफ़ करना पड़ेगा, ठीक है, फॉरेस्ट को पूरा काटना पड़ेगा, और जिसकी वजह से 1900 जो लार्ज ट्रीज़ होते हैं, ठीक है, उनको भी काटना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ये ऑलरेडी ये जो एरिया है ये काफ़ी ज़्यादा इकोलॉजिकली फ्रेगाइल एरिया है, ठीक है। और इससे यहाँ पे जितने भी फ्लोरा और फौना होंगे, जो प्रजाति होंगी फ्लोरा और फौना के जानवर और पेड़ पौधों की, वो सभी लॉस हो जाएंगी, ठीक है। एक तो ये प्रॉब्लम्स हो गई जो जिसकी वजह से इन्वायरमेंटल जो ऑर्गेनाइजेशंस है वह इसका प्रोटेस्ट कर रही हैं। दूसरा ये है कि फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये जो एरिया है यहाँ पे ट्राइबल रहते हैं लोकल कादर ट्राइब्स, उनसे भी कंसल्ट नहीं किया गया, उनसे भी अप्रूवल नहीं लिया गया है इस प्रोजेक्ट को यहाँ पे सेटअप करने के लिए, ठीक है। अगर हम कुछ रिवीजन की बात करें केरला में, तो एनएसओ के सर्वे के अकॉर्डिंग केरला ने टॉप किया है लिटरेसी रेट में। नेक्स्ट है, केरला जो है वह फर्स्ट स्टेट है जिसने स्नेक हैंडलिंग को इंस्टीट्यूशनलाइज किया है। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला फर्स्ट सिटी है कंट्री में जो कि इंटीग्रेट वाटर ट्रांसपोर्ट को मेट्रो के थ्रू प्रोवाइड करा रहा है। नेक्स्ट है फर्स्ट मैराइन एम्बुलेंस जिसका नाम है प्रतीक्षा, ठीक है, इसे केरला ने ही लॉन्च किया है और ये पहली मैराइन मतलब पानी में चलने वाली एम्बुलेंस है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला ऐसा पहला मतलब स्टेट है, ठीक है, जिसने 16 एग्रीकल्चर आइटम्स का मिनिमम सपोर्ट प्राइस फिक्स किया है, क्योंकि अभी तक जो सेंटर फिक्स करती थी एमएसपी, तो केरला फर्स्ट स्टेट है। नेक्स्ट है, केरला ने पब्लिक अफेयर इंडेक्स में टॉप किया है। इंडिया का पहला सोलर पावर्ड मिनिएचर ट्रेन, ठीक है, जो कि लॉन्च की गई है केरला में ही। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला जो है वह फर्स्ट स्टेट है कंट्री का जिसने अपने यहाँ की पब्लिक एजुकेशन को पूरी तरीके से डिजिटल कर दिया है। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड जो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ के लिए जो कंट्रीब्यूशन था उसके लिए केरला को UNIATF award मिला है। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला में सेटअप किया जा रहा है largest care and cure centre जो कि एलिफेंट्स के लिए, हाथियों के लिए होगा, वहाँ पर उनकी केयर और क्यूर किया जाएगा। नेक्स्ट है, केरला में ही 100 मिलियन साल पुरानी एक फिश जिसका नाम है एनिग्मा चन्ना गोलम, वह डिस्कवर्ड की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, केरला ने लॉन्च किया एक इको सस्टेनेबल प्रोग्राम जिसका नाम है परिवर्तनम। और ये जो प्रोग्राम चलाया गया है वह जो फिशिंग कम्युनिटीज़ होती हैं ना, ठीक है, जो मछुआरे होते हैं उनके लिए चलाया गया है, ताकि उनको जो कहाँ तक उनकी फिशिंग की रेंज है, कहीं वो दूसरे एरिया में ना पहुँच जाए, दूसरे के ओशियंस में, तो जीपीएस के थ्रू उनको लोकेशंस प्रोवाइड की जाएगी और फॉरकास्ट भी किया जाएगा कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो आने वाली। अगर हम स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें केरला में, तो यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह है Eravikulam national park, Silent Valley national park, Periyar national park, Pampadum Shola national park, Mathikettan Shola national park और Anamudi Shola national park. Chief minister यहाँ के पिनरई विजयन है और गवर्नर यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के उच्चायोग ने, ठीक है, जिनको बोला जाता है हाई कमीशन, ने ढाका में मुजीब शताब्दी वर्ष के लिए विशेष संस्करण कलाई घड़ियों का शुभारंभ किया? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इंडिया के जो हाई कमीशन है उन्होंने लॉन्च किया है एक स्पेशल एडिशन रिस्ट वॉच, जो हाथ की कलाई घड़ी होती है ना, ठीक है, वो मुजीब सेंचुरी ईयर के लिए, ठीक है। अब ये जो रिस्ट वॉच जो इंडिया के हाई कमीशन के द्वारा लॉन्च की गई है, इस रिस्ट वॉच में, ठीक है, इस घड़ी में बंगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान, इनकी इमेज और सिग्नेचर जो है वो है, ठीक है, इस वॉच में। और बांग्लादेश जो है वह सेलिब्रेट कर रहा है बर्थ सेंचुरी ईयर बांग्लादेश के फाउंडर प्रेसिडेंट, ठीक है, father of the nation Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman. Government जो है बांग्लादेश की उसने डिक्लेयर किया है कि 17 मार्च 2020 से लेकर 26 मार्च 2021 तक इसे Mujib Borsho marking the birth century of Bangabandhu, मतलब बंगा बंधु की ही सेंचुरी के रूप में पूरा साल सेलिब्रेट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने कासा अभियान शुरू किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, कर्नाटका बैंक ने लॉन्च किया है कासा कैंपेन। कासा मतलब करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट। इसमें क्या होगा, इसका मेन ऑब्जेक्टिव बस यही है कि जिनके पास बेसिक बैंकिंग सर्विसेज नहीं है उनको सोसाइटी में बेसिक बैंकिंग सर्विसेज के लिए मदद करना, ताकि वह करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट ओपन करा सकें, और डिजिटलाइजेशन को बढ़ावा देना ताकि वह डिजिटली इन सब चीज़ों को एक्सेस कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गोवा की पहली महिला राज्यपाल थी? और इसका सही आंसर है option A, Mridula Sinha was the first women governor of Goa. और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो फॉर्मर गवर्नर थी गोवा की और बीजेपी लीडर मृदुला सिन्हा, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, यह फर्स्ट वुमेन थी गवर्नर गोवा की, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा प्रोफिशिएंट राइटर भी थी और इनका जो योगदान था लिटरेचर और कल्चर में काफ़ी ज़्यादा इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है।
ठीक है, इसी के साथ यह एचआरडी मिनिस्ट्री में सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड की चेयरपर्सन भी थी। और नेक्स्ट पॉइंट इनके बारे में कि ये है क्योंकि ये नेटिव जो थी वह मुजफ्फरपुर की थी, ठीक है, और इन्हें हमेशा जाना जाएगा क्योंकि जो गवर्नर हाउस के लॉन में जो इनका कल्चरल इवेंट था चाँद के साथ उसके लिए, ठीक है, और इन्होंने राजभवन के अंदर कैटल शेड को ओपन भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दर्शन दिवस वर्ल्ड फिलोसफी डे किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है option C both A and B, 19 November और 20 नवंबर को वर्ल्ड फिलोसफी डे सेलिब्रेट किया जाता है। 2020 एडिशन जो है वर्ल्ड फिलोसफी डे का वह सेलिब्रेट किया जा रहा है 19 और 20 नवंबर को, ठीक है। और पर्टिकुलरली यहाँ पे रिफ्लेक्शन किया जाएगा कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को लेकर, ठीक है। और इस बार की जो थीम है वो देख लेते हैं एक बार, the importance of philosophy in times of crisis, ठीक है, the importance of philosophy in times of crisis. और जो थीम्स हैं एक्चुअली ये दो दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो कुछ इवेंट्स जो हैं वो 19 नवंबर को होंगे और कुछ इवेंट्स जो हैं वह 20 नवंबर को होंगे। जैसे कि 20 नवंबर को एक बुक लॉन्च की जाएगी COVID nineteen towards a new world, एक राउंड टेबल होगी जो कि हेल्थ को as a प्रोफे as a philosophical issues के लेकर एक राउंड टेबल है, फियर, कॉन्फिडेंस और रिस्क को लेकर, ठीक है। 19 नवंबर को जो है एक राउंड टेबल जो होगी वह being together in the face of the pandemic. Next है round table the language of the pandemic. एक special world philosophy day master class होगी जिसमें यंग पीपल्स होंगे जो कि रेसिज्म के अगेंस्ट जो है वह फाइट के लिए क्रिटिकल थिंकिंग वगैरह जो है वह यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थीम क्या है वर्ल्ड टॉयलेट डे की? और इसका सही आंसर है option C sustainable sanitation and climate change is the theme of world toilet day, विश्व शौचालय दिवस। यूनाइटेड नेशन एंड कई और भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो कि सेलिब्रेट कर रहे हैं वर्ल्ड टॉयलेट डे को 19 नवंबर को, ठीक है। ये जो वर्ल्ड टॉयलेट डे है जो ऑफिशियली इसे कन्वीन किया जाता है यूएन वाटर, यूएन वाटर के द्वारा। इस बार की जो थीम है वह sustainable sanitation and climate change है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 6 जो है, ठीक है, अगर हम बात करें तो वो वाटर एंड सैनिटेशन से ही रिलेटेड है, ठीक है, water and sanitation for all. Sustainable development goal जो कि 2015 में इन पर बात हुई थी कि 2030 तक सारे जो 17 गोल्स हैं उन्हें अचीव किया जाएगा। अगर हम हिस्ट्री जानें तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर किया था ऑफिशियली कि 2013 से, ठीक है, इस डे को, और सिंगापुर रेजोल्यूशन के बाद इस डे को ऑफिशियली मतलब डिक्लेयर किया गया था, ठीक है। इससे पहले जो वर्ल्ड टॉयलेट डे जो था वह अनऑफिशियली इस्टेब्लिश किया गया था 2001 में एक सिंगापुर बेस्ड एनजीओ के द्वारा।
जिसका नाम था वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था इसे 2001 में, लेकिन 2013 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा इस डे को ऑफिशियली डिक्लेयर किया गया। अगर हम यूएन वाटर बॉडी की बात करें तो यूनाइटेड नेशन की ही एक बॉडी है ये, ठीक है, जो कि एक इंटर एजेंसी मैकेनिज्म है। ये कोऑर्डिनेट करती है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर और वर्क करती है वाटर और सैनिटेशन पर। ये बॉडी जो है वो स्टैब्लिश हुई थी 2003 में। अगर हम इंडिया में वर्ल्ड टॉयलेट डे की बात करें तो इस ओकेज़न पर यूनियन मिनिस्ट्री है जो है जल शक्ति, उसने प्रेजेंट किया है, करेगी स्वच्छता पुरस्कार, जो कि स्वच्छ भारत मिशन के तहत दिए जाएंगे यह पुरस्कार स्वच्छता। और कल हमने आपसे QUESTIONS पूछे थे, मालाबार अभ्यास 2020 के दूसरे चरण का आयोजन कहाँ किया जाएगा, ठीक है। और ये जो मालाबार अभ्यास जो हो रहा है, जो एक्सरसाइज है, ये ट्वेंटी फोर्थ एडिशन है, ठीक है। और ये सेकेंड फेज़ है जो कि अरेबियन सी में हो रहा है, और इसका जो फर्स्ट फेज़ था वह बे ऑफ बंगाल में हुआ था। ये गलत है। Next is now is the theme of the Bengaluru tech summit 2020। Next भी गलत है। Maharashtra the first solar powered enabled textile mill in Asia to come up, ठीक है। महाराष्ट्र में पहली टेक्सटाइल मिल है जिसने पूरी तरीके से वह सोलर एनर्जी से ही ऑपरेट होती है। नेक्स्ट जो है वह गलत है क्योंकि according to world best cities report London is rank top, London ने टॉप किया है, ठीक है। नेक्स्ट बिल्कुल ठीक है कि जो मैनुअल मैरिनो जो हैं जिन्हें पावर से हटा दिया गया है, यह पेरू के प्रेसिडेंट थे। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, किस राज्य ने गांव के संरक्षण और संवर्धन के लिए गौ मंत्रिमंडल की स्थापना करने का निर्णय लिया है? मतलब जो कि गौ कैबिनेट कौन इस्टेब्लिश कर रहा है, किस कौन सा स्टेट? अगला क्वेश्चन कुछ और भी 19 नवंबर के रिवीजन क्वेश्चंस है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि इंडिया का पहला ग्रीन एनर्जी कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट कहाँ पर स्टार्ट सेटअप किया जा रहा है? क्या इसका आंसर गोवा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा ने लॉन्च किया है वत्सल्य योजना और समर्थ योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होम मिनिस-, होम मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया लीलावती अवार्ड 2020 का? नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई सांधू, ठीक है, मया सांडू, ठीक है, क्या यह फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट है मॉल्डोवा की? ठीक है, और मॉल्डोवा, ठीक है। अब इनके आंसर ट्रू एंड फॉल्स में दीजिए कमेंट बॉक्स में। और थैंक यू सो मच, आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है।